नमस्कार आप सभी का आगें स्ट्रेप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है आज हम लोग सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के तहत आटियाई एक्ट के तहत अपने अपने छेतर के होस्पीटल अस्पताल के स्थिति किस प्रकार जान सकते हैं तथा उसमें हो रहे कमी को किस प्रकार सुधार कर सकते हैं इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगें जो इस चैनल से पहली बार जुरेवे हैं वो अब सब्सक् के पास महचे तथा एक लाइक अवस्च कर देंगे तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे को अवस्च सेयर करें जिससे इसकी जानकारी हर किसी को आसानी से हो सके तो चलिए आज हम लोग जानेंगे किस प्रकार हम लोग अपने अपने छेतर के प्रखंड या अनुमंडल या जीला के होस्पीटल में आर्टि लगाएंगे सत्यमेव जैते सुचना का अधिकार अधिनियम 2005 के तहत प्रपत्र को सेवा में जन सुचना पतादिकारी या लोग सुचना पतादिकारी जो भी आप लोग लिखते हैं वो लिखेंगे विभाग का नाम लिखेंगे अगर आप प्रखंड हस्पीटल से प्रखंड में जो हस्पिटाल है उसमें आर्टि याई लगाएंगे तो उस प्रखंड का नाम लिखेंगे या नुमंडल से में जो हस्पिटल है उसका लिखेंगे या जिला में जिस भी हस्पिटल में आप आर्टि याई लगाना चाहते हैं उसका यहां नाम लिख देदेंगे विसे आर्टी आई एक दो जार पांच के तहत वांची सूचना प्रदान करने के संबंद में महद है अपना नाम और पूरा पता लिखेंगे तीसरा मांगी गई सूचना जिस भी आप जैसे यहां परखंड अस्पिताल में लिखेंगे तो यहां परखंड का नाम लिख देदेंगे जीला या नुमंडल जिस भी अस्पिताल में आप आर्टी आई लगाएंगे वहां का नाम लिखेंगे इस्थित वास्थान का नाम देंगे जहां अस्पताल इस्थित है अस्पताल के सम्मंद में निफित सूचना चाहता हूँ पहला दिनांग 112-1222 से 162022 के बीच करने का मतलब जिस भी तारिक के बीच में आप सूचना लेना चाहते हैं उस बीच में आप यहां डेट दे देंगे के बीच अस्पताल के लिए कुल कितने रकम की दवाई कर दी गई दवाई के खरिदने और उन्हें अस्पताल के अंदर के स्टॉक में रखे जाने से संबंधित रेश्टर की पिछली 6 मां की परती दें मैंने च्छा मां का परती मांगा है आप लोग जितने भी मां का एक वर्स दो वर्स या एक मां दो मां जितने भी मां का आप लेना चाहते हैं सूचना वो यहां लिखेंगे दूसरा पिछले च्छा मां के बीच कुल कितने रकम की दवाईयां यहां आने वाले मरीजों को रेश्टर्ड की पिछले छह मां की परती उपलब्द कराएं जो भी दवाई अस्पताल में आती है उसे जो निसुल्क दिया जाता है उसका सारा का नाम पता डिटेल्स लिखा जाता है कि यह यह दवाई फलाने फलाने व्यक्ति को दी गई है वह रेश्टर्ड की छहा परती भी आप ले सकते हैं तीसरा है अस्पताल के लिए दवाई खरीदने तथा वितरन के लिए न्युक्त अधिकारी के नाम पत तथा संपर का पता अपलब्द कराएं जो भी अधिकारी दवाई खरीदने और दवाई बाटने में जिनका नाम है पत का नाम हो और उनसे किस प्र चोथा है इस दोरान जिस एजन्सी से दवाई खरदी गई उस एजन्सी का पूरा विबरन उसका नाम और पते के साथ उपलब्द कराएं जिस भी एजनसी से ये होस्पीटल द्वारा दवाई मंगाई जाती है उस एजनसी का भी नाम और पूरा विवरन पता हम लोग ले सकते हैं जिससे पता चले किस एजनसी से दवाई मंगाई गई है वह एजनसी कैसी है वह सुचारू रूप से चल रही है या नहीं चल रही है दवा की क्या क्वालिटी देती है वो सारा आप लोगों को पता लगेगा इस प्रकार और भी अन्य कुछ पॉइंट पर आप सूचना चाहते हों हॉस्पिटल से संबंदे तो पॉइंट टू पॉइंट आप लोग यहीं लिख देंगे नीचे फिर है सुल्क किसी भी सूचना क तो लेने के लिए बिहार राज सरकार में 10 रुपे का सुल्क रखा गया है अन्य राजियों में सुल्क अलग अलग हो सकता है तो अपने अपने राजिक हैनुसवार वहां सुल्क देंगे जो भी गरिवी रेखा से नीचे परिवार के सत्र से हों वो अपना रासन कार्ड संबंदित नहीं हो तो आर्टी आई एक्ट 2005 की धारा च्छा तीन के तख संबंदित पतादी कारी को अस्थांतरित कर मुझे भी सुचित करें यदि कभी कभी हो सकता है कि जिस भी कार्याले में हम सुचना चाहते हैं उस कार्याले में आवेदन न भेज कर अन्य कार्यालों म अपने आवेदन में अवस्य कर दें जिससे संबंदित पतादी कारी को आसानी से आपका आवेदन पहुंच सके तथा आपको सिगरी सुचना मिल सके अपना हस्ता अक्छर कर देंगे अपना हस्थां तिथी देंगे इस प्रकार हम लोग यदि अपने अपने छेतर के होस्प सभी दवाईयां निसुल्ख मिल सकेगी क्योंकि अधिकान्स हॉस्पिटल में दवाई डॉक्टर द्वारा कई लिखी जाती है लेकिन सभी दवाईयां वहां उपलब्ध नहीं कराई जाती है इस प्रकार हम लोग बार बार अगर अपने अपने छेतर में आर्टियाई लगाएंगे तो वहां के स्थिति में सुधार होगी और समभपता है कि वहां सारी दवाईयां मरीज को उपलब्ध निसुल्ख करा दी जाएगी जय हिंद